नमस्कार, एक बार फिर से आपका स्वागत है। हम बात कर रहे थे मंगल के बारे में। मंगल अगर आपके Navamsha Chart में विभिन्न भावों में स्थित होते हैं तो ये आपको क्या परिणाम देते हैं, इस वीडियो में जानेंगे अभी हम दसम भाव के बारे में। अगर किसी भी जातक का Navamsha Chart में दसम भाव में मंगल है तो उसको क्या-क्या परिणाम मिल सकते हैं। मंगल की अगर दसम भाव में स्थिति है नवांशा में, तो ऐसी कंडीशन में आपका मैरिज के तुरंत बाद जॉब चेंज होने की स्थिति बन सकती है। आपको कोई अच्छा जॉब मिल सकता है। मैरिज के बाद आपका पार्टनर ऐसा होगा जो आपको कैरियर के लिए बहुत ज़्यादा साहस देगा, वो आपको इनकरेज करेगा और आपको काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट भी करेगा जीवन के लक्ष्य की प्राप्ति के लिए, आपको एक अच्छे जॉब की प्राप्ति के लिए, अच्छे पद की प्राप्ति के लिए, हमेशा हमेशा के लिए वो आपको जीवन में मोटिवेट करता रहेगा। तो ये स्थिति एक बहुत बड़ा चेंज लेकर आ सकती है आपके मैरिज के बाद कैरियर में। हो सकता है मैरिज से पहले आप इतने फास्टली काम नहीं कर रहे हो, बट आप मैरिज के बाद बहुत ज़्यादा एक्टिव हो जाओ अपने करियर को लेके। और ऐसा जो स्पाउस होगा आपका, वो भी करियर के हिसाब से देखा जाए उसका करियर काफ़ी अच्छा हो सकता है। वो कोई स्पोर्ट्समैन हो सकता है या ऐसे कार्यों में हो सकता है जहाँ पे बहुत ज़्यादा शारीरिक मेहनत लगती हो। वो काफ़ी साहसी होगा, जोखिम लेने वाला होगा। तो आप अपने स्पाउस की मदद से अपने जीवन में जो भी आप टारगेट पाना चाहते हैं, जो भी आप जॉब पाना चाहते हैं, वो आप प्राप्त करेंगे। यानी आपके स्पाउस का सपोर्ट आपको हमेशा के लिए रहेगा। अब यहाँ अगर दसम भाव में कोई भी क्रूर ग्रह बैठा हो मंगल के साथ, तो हो सकता है कि आपके जॉब को लेके, आपके करियर को लेके आपके स्पाउस के साथ काफ़ी ज़्यादा आर्ग्यूमेंट्स भी आपके हो सकते हैं। और कभी भी एक दूसरे को एब्यूज़ किया जा सकता है, कभी भी एक दूसरे की कमियां निकाली जा सकती हैं एक दूसरे के द्वारा। तो ऐसी कंडीशंस भी देखने को मिलती हैं। यहाँ पे आपके बॉस के साथ भी आपके रिलेशंस अच्छे नहीं रहेंगे, क्योंकि आप हमेशा अपने आप को परफेक्ट रूप में दिखाते हैं जब भी आप किसी भी जगह पे काम करते हैं। लेकिन सभी लोगों से आप ये अपेक्षा नहीं कर सकते, हर कोई आप जैसा नहीं हो सकता या आपकी तरह वो काम नहीं कर सकता। तो आपको लग सकता है कि दूसरे लोगों में बहुत सारी कमियां हैं, लेकिन आप बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं, तो आपको आपके अच्छे काम का रिवार्ड ज़रूर मिल सकता है, लेकिन आप दूसरे लोगों के कार्य को चेंज नहीं कर सकते। तो आपको एक कमी ज़रूर दिखेगी अपने साथ वालों में और आप अपने आप को ज़्यादा परफेक्ट रूप में देख पाएंगे। ऐसी कंडीशन में कई बार आपको हो सकता है कि पहले से जॉब में इतना एक्टिव नहीं थे, लेकिन मैरिज के बाद ज़्यादा एक्टिव हो गए आप, या आपको मार्स से रिलेटेड कोई फील्ड में जॉब लग सकता है, जैसे आपको इंजीनियरिंग वगैरह, या आपको रियल एस्टेट अच्छा रहेगा, या आपको बहुत सारे ऐसे और भी फील्ड है, टेक्निकल फील्ड है, या कोई भी ऐसा फील्ड जहाँ पे बहुत ज़्यादा ऊर्जा की आवश्यकता होती हो, बहुत तेज़ी से डिसीजन लेने, एक्शन लेने की आवश्यकता होती हो, ऐसे फील्ड में आपको बहुत अच्छा रहेगा ये मंगल। तो आपका जो स्पाउस होगा उसके थ्रू आप अपने करियर में ज़्यादा अच्छा कर पाएंगे।
तो मैरिज से पहले हो सकता है कि आप इतनी ज़्यादा सफलता प्राप्त नहीं कर पा रहे हो, आपको जो एक एनर्जी की जो ज़रूरत है वो आपकी पूरी नहीं हो पा रही, तो वो आपका स्पाउस पूरी करने वाला है। यानी आपका स्पाउस आपके करियर में बहुत ही बड़ा योगदान करने वाला है। इसके अलावा ये मंगल आपकी जो घरेलू कार्य हैं उनको भी काफ़ी ज़्यादा प्रभावित करेगा और आपकी जो घरेलू लाइफ है उसको बहुत ज़्यादा प्रभावित करेगा, क्योंकि आप ज़्यादा से ज़्यादा अपनी जो एनर्जी है वो आप लगाने वाले हैं अपने करियर और प्रोफेशन के लिए। ऐसे में कहीं ना कहीं ये जो स्थिति बन रही है वो आपको थोड़ा सा इम्बैलेंस ज़रूर कर सकती है। आप घरेलू जीवन की तरफ थोड़ा कम ध्यान दे सकते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप पूरी तरीके से एक्टिवेट होकर काम नहीं करेंगे। तो मंगल की ऐसी कंडीशन में आपको हो सकता है कि आप अपने घरेलू जीवन पर थोड़ा कम ही ध्यान दें, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप घरेलू जीवन में ज़्यादा एक्टिव नहीं होंगे। आप काफ़ी ज़्यादा एक्टिव रह के काम करेंगे और आपका जो स्पाउस होगा वो एक ऐसा रोल आपके जीवन में लेके आ रहा है दसम भाव में मंगल होने से, जो रोल कोई भी आपके जीवन में नहीं निभा सकता। यानी यहाँ पर मंगल है तो आपको आपके स्पाउस के सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ही आवश्यकता है, स्पेशली करियर में, और ये कमी आपकी कोई भी पूरी नहीं कर सकता। आपका स्पाउस ही ऐसा है जो आपकी कमियाँ पूरी कर सकता है। ऐसे केस में जहाँ जहाँ भी आपको प्रॉब्लम्स आएंगी करियर में, वहाँ पर आपका स्पाउस आपको हमेशा सपोर्ट करता हुआ दिखेगा और वो आपको जीवन में जितनी भी बाधाएं आएंगी, जितने भी प्रकार के और कष्ट आएंगे, वहाँ पर आपको क्विक डिसीजन लेने में, फास्ट डिसीजन लेने में बहुत ज़्यादा सपोर्ट और मदद करेगा आपका जीवन साथी। तो ऐसा जो मंगल है काफ़ी ज़्यादा एक्शन में दिखाता है आपको मैरिज के बाद, बहुत ज़्यादा एक्टिवेट होने को दिखाता है और बहुत तेज़ी से एक्शन लेने को दिखाता है। तो ऐसे जातक जो भी होंगे, करियर का जो फोकस है उनके जीवन में हमेशा आएगा मैरिज के बाद, और उनके जीवन में करियर बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट भी हो जाएगा। अपने घरेलू जीवन की तुलना में करियर बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाने से उनको करियर में एक अच्छी प्रोग्रेस शुरुआती सालों में बहुत ज़्यादा तेज़ी से देखने को मिल सकती है।